मैट्रिक्स की class6 में हम बात करेंगे आज Diagonal Matrix के बारे में। ओके, अभी तक हम सेवन टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स पढ़ चुके हैं, सात टाइप की मैट्राइसेस हम पढ़ चुके हैं। अब हम देख रहे हैं एट्थ टाइप जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके बेस पे दूसरी मैट्राइसेस डिपेंड करती हैं, Diagonal Matrix. ओके, तो इसको ध्यान से समझिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात तो देखिए, ये डेफिनेशन ही कहती है a square matrix. A square matrix का मतलब क्या हुआ? ऐसी मैट्रिक्स जिसमें नंबर ऑफ रो और कॉलम क्या होने चाहिए, सेम। मतलब Diagonal Matrix वो होती है जिसमें नंबर ऑफ रोज और कॉलम क्या होते हैं, सेम। तो यहाँ पे ये मतलब हुआ कि Diagonal Matrix रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स कभी नहीं हो सकती। ओके, एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ कि Diagonal Matrix हमेशा स्क्वायर मैट्रिक्स ही होती है, वो रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स कभी नहीं हो सकती। तो आगे बढ़ते हैं। अ स्क्वायर मैट्रिक्स ए, हमने कोई भी मैट्रिक्स मान लीजिए, उसको नेम दे दिया ए, तो a square matrix A is said to be a diagonal matrix if all of its elements, all of its elements except diagonal elements are zero. मतलब डायगोनल एलिमेंट को छोड़ के, अब डायगोनल एलिमेंट क्या होते हैं पहले मैं ये आपको समझा दूँ कि डायगोनल एलिमेंट का क्या मतलब हुआ। जैसे एक आसान भाषा में हम जैसे क्वाड्रिलेटरल बनाते हैं, क्वाड्रिलेटरल हिंदी में जिसको हम चतुर्भुज बोलते हैं ना, तो अगर हमने ये मान लीजिए क्वाड्रिलेटरल बनाया या चतुर्भुज बनाया, तो अगर हम बी और डी को ज्वाइन करेंगे तो ये हमारा डायगोनल कहलाएगा। ओके, ये हमारा क्या कहलाएगा, डायगोनल कहलाएगा, है ना। इस क्वाड्रिलेटरल का ये डायगोनल कहलाया। तो इस डायगोनल पे जितने भी एलिमेंट्स आ रहे हैं, इस डायगोनल के अंडर जितने भी एलिमेंट्स आ रहे हैं वो हमारे डायगोनल एलिमेंट्स कहलाते हैं। ओके, तो यहाँ पे वही चीज़ जो है, ये देखिए कि अगर इस मैट्रिक्स की मैं बात करूँ, अगर इस मैट्रिक्स की मैं बात करूँ तो ये जो एलिमेंट्स हैं सिक्स, फाइव और फोर, ये डायगोनल के अंदर आ रहे हैं, है ना। तो इसीलिए हम इसको क्या बोलेंगे, डायगोनल एलिमेंट्स बोलेंगे। तो अगर कोई एक ऐसी स्क्वायर मैट्रिक्स है जिसमें डायगोनल एलिमेंट को छोड़ के बाकी हर एलिमेंट जीरो हो, अब देखिए अगर आप इसकी बात करो तो डायगोनल एलिमेंट को छोड़ के बाकी सारे एलिमेंट यहाँ पे क्या हैं, जीरो हैं। तो ऐसी स्क्वायर मैट्रिक्स जो है वो क्या कहलाती है, Diagonal Matrix. एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि Diagonal Matrix एक ऐसी स्क्वायर मैट्रिक्स होती है, एक ऐसी special type of square matrix होती है जिसमें डायगोनल वाले एलिमेंट को छोड़ के बाकी सारे एलिमेंट क्या हो जाते हैं, जीरो। तो जैसे एक एग्जांपल की मैं और बात करूं आपसे कि अगर मैं ये मैट्रिक्स लेता हूँ वन टू सपोज करो और यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो लिख दूँ, तो अगर मैं ये देखूँ तो ये जो डायगोनल एलिमेंट है इसको छोड़ के बाकी सारे एलिमेंट क्या हैं इधर ज़ीरो। ओके, तो इसीलिए ये मैट्रिक्स आपकी क्या है, Diagonal Matrix है। लेकिन अगर मैं सपोज कीजिए यहाँ पे एक ऐसी मैट्रिक्स लिखता हूँ one minus one zero two, okay, तो अगर मैं अभी डायगोनल एलिमेंट यहाँ पे लेता हूँ तो डायगोनल एलिमेंट को छोड़ के बाकी सारे एलिमेंट क्या ज़ीरो हैं? ये तो ज़ीरो है लेकिन ये एलिमेंट ज़ीरो नहीं है, तो इसीलिए ये Diagonal Matrix आपकी नहीं कहलाएगी। ओके, तो यहाँ पे ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी है कि ये भी एक स्क्वायर मैट्रिक्स है क्योंकि रो दो हैं और कॉलम भी दो हैं। सिमिलरली इसमें भी दो रोज हैं और दो कॉलम्स हैं। तो सबसे पहले तो ये कंडीशन हमारी रहनी चाहिए कि जो Diagonal Matrix है वो क्या होनी चाहिए, हमारी एक स्क्वायर मैट्रिक्स होनी चाहिए, और वो ऐसी स्क्वायर मैट्रिक्स होनी चाहिए जिसमें डायगोनल एलिमेंट को छोड़ के बाकी सारे एलिमेंट हमारे क्या होने चाहिए, ज़ीरो होने चाहिए। एक और एग्जाम्पल लेता हूँ मैं मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर थ्री का, मतलब जिसमें तीन रो और तीन कॉलम है, या तो आप इसको थ्री बाई थ्री भी बोल सकते हैं। तो जैसे मैंने अगर ये लिया three minus two one, okay, यहाँ पे मैं ले ले रहा हूँ ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पे मैंने लिया ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पे भी ज़ीरो ज़ीरो। तो हम ये देख सकते हैं कि ये तीन रोज़ हैं और तीन कॉलम्स हैं। तो अगर मैं यहाँ पे डायगोनल एलिमेंट की बात करता हूँ तो डायगोनल एलिमेंट को छोड़ के बाकी सारे एलिमेंट यहाँ पे देखिए क्या हैं, ज़ीरो हैं। तो क्योंकि ये एक स्क्वायर मैट्रिक्स है और डायगोनल एलिमेंट को छोड़ के बाकी हर एलिमेंट ज़ीरो है, इसीलिए ये हमारा क्या कहलाएगा, एक Diagonal Matrix कहलाएगी। लेकिन अगर कोई भी एक एलिमेंट, अगर मान लीजिए मैंने यहाँ पे माइनस वन लिया, अगर कोई भी एक एलिमेंट भी मेरा अगर यहाँ पे ज़ीरो नहीं होता है, ओके, तो उस कंडीशन में ये मैट्रिक्स मेरी Diagonal Matrix नहीं कहलाएगी। ओके, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बेस में हम नेक्स्ट पढ़ेंगे स्केलर मैट्रिक्स, जो कि एक Diagonal Matrix का ही फॉर्म है। तो हम कोई भी अगर मैट्रिक्स आगे जो पढ़ रहे हैं, स्केलर मैट्रिक्स हो गई या आइडेंटिटी मैट्रिक्स, हम उसके नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो ये सब जो है वो Diagonal Matrix ही कहलाती हैं। ओके, तो जो Diagonal Matrix है ये हमें चीज़ ध्यान में रखनी है कि वो एक स्क्वायर मैट्रिक्स होती है जिसमें जो डायगोनल एलिमेंट हैं उनको छोड़ के बाकी हर एलिमेंट क्या होता है, ज़ीरो। सो हमने इस वीडियो में क्लास सिक्स में देखा कि Diagonal Matrix क्या होती है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे स्केलर मैट्रिक्स की। Thank you.